स्कूल के दरवाजे पर दस्तक देने आए बचपन की ये तस्वीर दिल को सुकून देने वाली है क्लासेज में उचलते, कुटते और डांस करते नन्ने बच्चों से रोशन है स्कूल स्कूल की दीवारे, कमरे और मैदान फिर से भागते कदमों से भर गई हैं सीढियां, प्रार्थनाओं में बच्चों ने मांगी हैं दुआएं, उत्तर प्रदेश के स्कूल फिर से गुलजार हुए हैं कुरोना की त्रासदी में घरों में कैद बच्चों का बाल मन एक बार फिर स्कूलों की खूपसूरत जिन्दगी को जीने के लिए दिवारों से बाहर निकला है ऑनलाइन क्लास की मुश्किलों में घंटो, टैब और लैपटॉप के सामने बैठी बच्चों के सामने से हटा दी गई है स्क्रीन खोल दिया गया है आस्मा, सारी दुनिया, सारी जमीन भी दोस्तों से मिलते बच्चे, टीचर्स के साथ जूमते बच्चे, माबाप के स्कूल छोड़ने पर उन्हें मुश्कुरा कर देखने वाले बच्चे, क्लास में जाते बच्चों की ये तस्वीर, सोशल मीडिया पर लोगों को सुकून दे रहे दो साल के मुश्किल वक्त के बाद मिला है हौसला इस बात का कि वक्त चाहे कितना भी बुरा हो, बदलता जरूर है एक बार फिर स्कूल में प्रेयर्स की आवाद सुनाई दे रही है एक बार फिर क्लासेज में टीचर्स के सामने बच्चे शरारतों में जीने को वेताब है, एक बार फिर स्कूल की घंटियों में मिलने वाली है खुशी, वही खुशी स्कूल से घर जाने की अच्छा लगा गुस्ताच मिली? यस अच्छा लगा, आज हम दो इस धेश ने, इस देश ने, सारी दुनिया ने, देखी हैं तमाम मुश्किलें वो परिशानिया जिनमें हर रोज एक नई आपदा दिखाई देते थी लेकिन इस बार पार की गई हैं तमाम परिशानिया निकाला गया है रास्ता कि सब ठीक हो ये मुश्कुराते चहरे अवाएं हैं बताने कि देखो दुनिया फिर से अपने कदमों पर खड़ी हो गई है सोशल मीडिया पर बच्चों की इन तस्वीरों को देखकर यूजर्स कह रहे हैं कि अब इस बच्चपन को किसी की नजर नहीं लगनी चाहिए ये कहना लाजमी भी है जिस बच्चपन को खेलते, कूदते, उचलते और शरारतों में जीते दुनिया देखती रही है उसी बच्चपन में हमारे नन्हे बच्चे घरों में कैद रहे हैं अब फिर से खुले हैं स्कूल तो उम्मीद जगी है बच्चों की तस्वीर नहारते, लोग मुस्कुरा रहे हैं इन चहरों से उम्मीद मिलती है होसला की जिन्दगी उतनी ही खुबसूरत है चेहरों की मुस्कुराहट ऐसी बनी रहनी चाहिए हम उम्मीद करते हैं दुनिया ऐसे ही खुबसूरत बनी रहेगी करें कि प्रतिे ही जड़ाँ और मेंगे जहें उर्सोरत जा चेह हैं